कि नमस्कार केतू का ट्रांजिक्ट चिन होने वाला है इसका हम सर्चा आज करते हैं केटू गिरह का गोछर बदलने वाला है के तू और राहु दोनों गिरह का गोचर शांथ सांथ बदलता है राहु सार है तो केतू धढ़ है आज की वीडियो में केतू कण्या राशी में गोशर करने वाला है इसका परवाव महीना दिन से फ़ले रिजल्ट आने लगता है इसलिए एक महीना फ़ले वीडियो डाल रहे हैं केतू 30 अक्टुबर को राशी बदलने वाला है 18 महीने के लिए केतु क्या है जड़ है, केतु पताका है, केतु ध्वज है, केतु पतली गली है, पतला वायर है, केतु नरसंतान है, केतु का प्लेश्मेंट अच्छा तो नरसंतान अच्छा, हर काम में रुकावट केतु है, केतु कुट्ता भी है कन्या राशी में केतू का गोचर हर राशी लगन में प्रभाव डालेगा केतू का प्लेश्मेंट कैसा है वैसा ही रिजल्ट आएगा अगर आप इस्ट्र लॉजर हैं तो प्रभाव नहीं डालेगा बट कोई अस्ट्र लॉजर नहीं है तो उसका प्रभाव आएगा प्रभाव उतना नहीं आएगा जो अस्ट्र लॉजर है जिसका केतू का प्लेश्मेंट खराव है अस्टम भाव में है उसके जिसका धार्मिक हो जाएं पूजा पाट करें मेडिटेशन करें अध्यात्म से ज तुखी रह सकता है काला कुत्ता को रोटी खिलाएं ये भी उपाय है केतु का सही उपाय है अगर अब काला कुत्ता को रोटी डेदी खिलाते हैं तो धीरो धीरे उसका अशर कम होने लएगा धन्यवाद